Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ लखनऊ की बहुत ही स्पेशल फेमस दही फुल्की की रेसिपी। ये बहुत मज़े की बनती है और इसका जो गार्लिक फ्लेवर आता है ना, वो बहुत टेस्टी लगता है। ये मेरी ऑल टाइम फेवरेट है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। ये मैंने पाँच से छः ले लिए हैं लहसुन और लहसुन की कलियाँ ले ली हैं और तीन चार हरी मिर्च ले ली हैं। एक चम्मच मैंने ज़ीरा ले लिया है। आप इसकी क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं। और इन सब चीज़ों का हम दरदरा सा पेस्ट बना लेंगे। ज़्यादा बारीक हमें नहीं बनाना है, थोड़ा सा पानी डाल के हम इसको दरदरा पीस लेंगे। हमें मोटा मोटा ही पीसना है। तो ये देखिए, इस तरह से हमने इसको दरदरा पीस लिया है। ज़्यादा बारीक हमें नहीं करना है। इसको अब एक साइड में रख देंगे। अब मैंने ले लिया है एक कप बेसन। इसके अंदर मैं डाल दूँगी आधा चम्मच पिसी हुई लाल मिर्च, एक चौथाई चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाल दिया है और आधा चम्मच मैं इसमें डाल दूँगी नमक। और ये एक चुटकी मैं डाल रही हूँ इसके अंदर मीठा सोडा। और ये एक चम्मच मैं डाल दूँगी जो हमने पेस्ट बना के रखा था मिर्च और लहसुन का, वो मैं इसके अंदर डाल दूँगी। और इसको अच्छे से अब हम मिक्स कर लेंगे। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसको मिक्स करेंगे। हमें थोड़ा थोड़ा ही पानी डालना है, वरना एकदम से ये पतला भी हो सकता है। और अगर पतला हो जाए तो आप थोड़ा बेसन और ऐड कर सकते हैं। तो इसको अच्छी तरह से हम फेंट लेंगे। अब मैं हाथ से फेंटूंगी, जितना हाथ से ही फेंटता है फेंटता है उतना ही ये फ्लफ़ी बनता है। अब हमने एक प्याली में पानी ले लिया है एक बोल में और इसके अंदर मैं इसको डाल के चेक कर लूँगी। तो ये ऊपर आ गया है पानी में, नीचे नहीं बैठा है। इसका मतलब ये परफेक्ट हमारा बैटर बनके तैयार है। तो इसको अब हम रख देंगे साइड में। अब हम इसको रेस्ट के लिए रख देंगे। और अब मैंने एक बोल में ले लिया है ये 400 ग्राम दही। इसको हम अच्छे से फेंट लेंगे। हमें खूब अच्छी तरह से फेंट लेना है। ये देखिए, बहुत अच्छी तरह से ये फेंट गया है। अब इसके अंदर मैं डाल दूंगी जो हमने पेस्ट बना के रखा था, वो दो चम्मच मैं इसके अंदर डाल दूंगी। और अब ये मैं डाल दूंगी इसके अंदर आधा चम्मच काला नमक और आधा चम्मच मैं रेगुलर नमक जो होता है वो डाल दूंगी इसके अंदर। और इसको अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे सब चीज़ों को। तो ये सब चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब हम इसके अंदर डाल देंगे पानी। हमें अच्छा खासा पानी डालना है। ये मैं दो ग्लास के करीब इसमें पानी डाल रही हूँ। ये देखिए, बिल्कुल हमें पतला बनाना है इसको, क्योंकि ये फुल्कियाँ भी डलने के बाद और खुशक हो जाता है।
तो ये हमारा जो दही है वो रेडी है। अब इसको साइड में रख देंगे और एक बर्तन में मैं ले लूँगी पानी, क्योंकि जब हम फुल्कियाँ फ्राई करेंगे तो हम इसके अंदर डालेंगे, इससे ये बहुत सॉफ्ट रहती हैं। तो ये मैंने ले लिया है एक कढ़ाई में ऑयल, इसको मैंने गर्म कर लिया था और तेज़ गर्म होने के बाद मैंने गैस की फ्लेम को मीडियम कर दिया था। अब हाथों पे पानी लगा के हम इस तरीके से इस फुल्कियों को डालेंगे ऑयल के अंदर। अब एक मिनट बाद हम इसको अल पलट लेंगे और दूसरी साइड से भी इसको सेक लेंगे, फ्राई कर लेंगे। तो ये दोनों साइड से फ्राई हो गई थी। अब आप इसको निकाल लेंगे। देखिए कितना बढ़िया कलर आया है इसका। तो इसको हमें डायरेक्ट नहीं डालना है पानी में, इसको हम पहले प्लेट में निकालेंगे, फिर 30-40 सेकंड तक हम इसको थोड़ा सा नॉर्मल टेम्परेचर पर आने देंगे। उसके बाद हम इसको पानी में डालेंगे, वरना जो फुल्कियों के अंदर है बीच में गुठली सी पड़ जाती है डायरेक्ट पानी में डालने से। इसलिए हम तीस चालीस सेकंड इसको पहले प्लेट में रखेंगे, उसके बाद पानी में डालेंगे। तो इसको तीस चालीस सेकंड हो गए थे, एक मिनट के करीब लगा लीजिए आप, हो गया था। तो इसको मैं अब डाल रही हूँ, जब ये नॉर्मल टेम्परेचर पे आ गया है उसके बाद मैं इसको डाल दूँगी पानी में और इसको अच्छे से हम थोड़ा सा दबा लेंगे ताकि ये पानी में भीग जाए और इसको ढक देंगे। अब हम बाकी की जो फुल्कियाँ हैं वो भी इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। और इसको मैंने पंद्रह मिनट के लिए पानी में छोड़ दिया था और इसको अब हाथों की मदद से हम दबा दबा के इसको दही में डालेंगे। पानी इसका निचोड़ेंगे, हल्के हल्के हमें प्रेस करना है, ज़्यादा नहीं वरना फुल्कियाँ टूट जाएंगी। तो इस तरीके से हम सारी फुल्कियाँ इसमें डाल देंगे। तो अब हम एक बढ़िया सा तड़का तैयार करेंगे। जो ऑयल में हमने फुल्कियाँ फ्राई करी थी उसमें से ही हम थोड़ा ऑयल ले लेंगे। एक जो चम्मच है इसमें ले रही हूँ मैं, और एक चम्मच मैंने इसमें डाल दिया है ज़ीरा और दो तीन मैंने हरी मिर्च, लाल मिर्च को कट करके इसमें डाल दिया है। और हल्का सा इसको कड़कने पर हम इसको डाल देंगे अपनी दही फुल्की के अंदर। तो ये देखिए ये इसी ऑयल में हो गया था बिना चूल्हे पे रखे, और ये देखिए कितना बढ़िया फ्राई हो हो गया है और इसको अब हमने इसमें डाल दिया है। अब मैं आपको इसको सर्व करके दिखाती हूँ कितनी बढ़िया दही फुल्की बनी है। तो ये देखिए कितनी सॉफ्ट हमारी दही फुल्की बनके तैयार है और कितनी झटपट से बनके तैयार हो जाती है। ये बहुत मज़े की बनती है फ्रेंड्स, एक बार आप इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो लाइक शेयर लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। मेरे चैनल पे अगर आप नए हैं तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मेरी अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।
इंसान।